हेलो दोस्तों, आप लोग का बहुत बहुत स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। बहुत ही यमी और बहुत ही Tasty recipe लेके आई हूँ। अगर आप सफ़र में कहीं जा रहे हैं या आपका मीठा खाने का मन करता है और आप मार्केट से नहीं ले आ सकते तो आप इसे बना के लंबा टाइम तक स्टोर करके खा सकते हैं। तो घर की चीज़ों से बनेगी, बहुत ज़्यादा मेहनत भी नहीं है, बहुत ज़्यादा खर्च भी नहीं है। सिर्फ दो चीज़ों से बनाएंगे Tasty यमी और इसे आप पंद्रह दिन तक स्टोर करके खा सकते हैं। तो चलिए इस यमी और Tasty recipe को बनाना स्टार्ट करते हैं और इसे लंबा टाइम तक स्टोर करते हैं। तो मीठा खाने वालों के लिए बहुत ही आसान, सिंपल, इजी रेसिपी लेके आई हूँ। तो चलते हैं अब गैस की तरफ। तो हमने यहाँ पर एक गैस पर एक कढ़ाई रख दी हूँ, उसमें हमने दो से तीन चम्मच घी डाल दी हूँ। आप तेल घी कुछ भी ले सकते हैं। उसमें एक कप besan डाल दूँगी। besan को पहले से हमने छान ली हूँ, उसके बाद इसे यूज कर रही हूँ ताकि जो इसमें थोड़े ज़्यादा रखने के बाद उसमें थोड़े से लम्स वगैरह पड़ जाते हैं, तो उसी हिसाब से आप छानने से छान लीजिए। तो उसमें से besan को डाल दूँगी और इसे मीडियम फ्लेम पर भूनूंगी अच्छी तरह से। आप कोई करछी पलटा ऐसे ले लीजिए जिससे इसे जब भूनेंगे दाब दाब के तो जो इसके थोड़े गोले बने हैं डोके टाइप के, वो अच्छी तरह से टूटने लगेंगे। तो देखिए भूनते हुए थोड़ी सी टाइम हो गई है। यहाँ पर हम चार से पाँच मिनट हो गए हैं। तो मीडियम फ्लेम पर भूनेंगे। जैसे जैसे besan भूनेगी वैसे वैसे तेल इसके निकलने लगेंगे। तो ये देखिए कितना गीला हो गया है। अगर आप इसको थोड़ा और बनाना चाहते हैं इसमें एक दो चम्मच घी और ऐड कर सकते हैं, लेकिन हम ज़्यादा घी तेल यूज नहीं करेंगे। तो देखिए यहाँ पर भूनते हुए कम से कम सात से आठ मिनट हो गए हैं। besan भूनने में थोड़ा सा टाइम लगता है। तो जैसे जैसे भून रहे हैं, तेल हमने कम डाली है, वरना ये ज़्यादा तेल या घी होता तो थोड़ी सी और पतली हो जाती, लेकिन हमने उतनी ही डाली है जितनी की ज़रूरत थी। तो बस अब यहाँ पर भूनते हुए दस मिनट हो गए हैं। अब इनको दूसरी तरफ रख देते हैं, गैस का फ्लेम बंद कर देंगे। और यहाँ पर हमने एक कप चीनी ले ली हूँ और उसमें हम आधा कप से थोड़ा सा ज़्यादा पानी डालेंगे और इसकी एक चाशनी तैयार करेंगे। तो यहाँ पर गैस का फ्लेम ऑन कर देंगे और इसे चाशनी बनाएंगे। तो देखिए उबलते हुए तीन से चार मिनट हुए। तार हमने एक तार की चाशनी बनानी, इसे उबालना नहीं है, एक तार की चाशनी बनाऊंगी। तो देखिए एक तार की चाशनी बन चुकी है। अब इसको गैस का फ्लेम ऑन कर दी है और उस कढ़ाई रख दी है गैस पर। अब उसमें जो बनी हुई चाशनी है उनको डाल देंगे। एक तार की चाशनी बनाई हूँ, इसके कम से कम सात से आठ मिनट उबाली हूँ चाशनी को और इसमें हम डाल देंगे। कढ़ाई गरम है, अब गैस का फ्लेम ऑन कर देंगे, मीडियम पर करेंगे और चाशनी डालने के बाद इन्हें अच्छी तरह से मिला लेंगे।
बहुत जल्दी बन जाती है, ज़्यादा टाइम नहीं लगेगी। ज़्यादा टाइम बेसन भूनने में ही लगी थी, बनाने में बिल्कुल टाइम नहीं लगेगी। तो देखिए कितनी जल्दी सोख ली है सारे जो चाशनी था, सारे बेसन के अंदर चली गई है और अच्छी तरह से सूख गई है। तो बस इसे अच्छी तरह से चलाते रहेंगे। अब यहाँ पर हम गैस का फ्लेम बंद कर दिए हैं। जो कढ़ाई गर्म है उसी के गरम है उसी के गर्माहट से हम इन्हें मिलाएंगे अच्छी तरह से ताकि नीचे लगे ना। तो देखिए यहाँ पर बिल्कुल अच्छे से तैयार। आप किसी थाली प्लेट में जमा सकते हैं जो आपको इजी लगे या जो आप बर्तन आपके पास हो। तो हमने एक ट्रे ले लिया, उसमें पहले से हम घी लगा के रखे थे और उसमें सारे मिश्रण को डाल देंगे और बहुत गर्म है तो पलटे में जितने लगे थे हमने एक चम्मच से सारे निकाल लेंगे और उसके बाद इनको अच्छी तरह से फिल कर लेंगे चारों तरफ से। आप मोटा बनाना चाहते हैं तो आधा ट्रे में फैला लीजिए, अगर पतला बनाना चाहते हैं तो पूरे ट्रे में फैला सकते हैं। आप इसे थाली में, प्लेट में, किसी भी बर्तन में बना सकते हैं और या आप इसके लड्डू बना सकते हैं। आप ऐसे गोल गोल लड्डू बना लीजिए फटाफट से, वो भी यमी होती है। लेकिन हमने इसकी बर्फ़ी बना रही हूँ तो हमने ट्रे में डाल के अभी बहुत गर्म है तो चम्मच से अच्छी तरह से कवर कर देंगे। गरम गरम ही सेट नहीं होगी तो बाद में फिर ये सेट नहीं होगी, क्योंकि हमने इसे थोड़ी सी क्रंची बनाई है, क्योंकि ज़्यादा जो बर्फ़ी होती है बेसन की वो थोड़ी नरम होती है, तो बहुत ज़्यादा नरम बर्फ़ी हमें अच्छी नहीं लगती, थोड़ी सी टाइट हो तो उस खाने में थोड़ी पापड़ी जैसी Tasty लगती है। इसीलिए हमने चाशनी को थोड़ी सी और एक तार से थोड़ा सा और गाढ़ी कर दी हूँ तो ये जाके अच्छी बन गई है। तो बस यहाँ पर आप अपनी मनपसंद के कोई ड्राई फ्रूट डाल सकते हैं, लेकिन हम कुछ भी नहीं डाले हैं, सिंपल डाले हैं। और इसे ऐसे रख देंगे दो से तीन घंटे के लिए ताकि अच्छी तरह से ठंडी हो जाए, क्योंकि गर्मियों का मौसम है, ठंडी होने में टाइम लगेगी। तो आप यहाँ पर अपनी मनपसंद की शेप कट कर सकते हैं। हमने सिंपल पीस कट किए हैं, देखिए गरम गरम में ही कट लगा लिए थे ताकि जब ये ठंडी हो जाएगी तो अच्छी तरह से कट नहीं होगी। तो हमने तीन घंटे के बाद देखिए सारे पीस निकाल लिए हैं, एकदम बिल्कुल अच्छे से ठंडी हो गई है। देखिए कितनी मोटी पीस है, बहुत ज़्यादा मोटी भी नहीं है, बहुत पतली भी नहीं है, इसीलिए हमने पूरे ट्रे में बनाया है। और एक कप बेसन से देखिए एक किलो जितना बर्फ़ी बन के तैयार हो गई है। आप इसे किसी डब्बे में डाल के आप दस से पंद्रह दिन खा सकते हैं, बिल्कुल ख़राब नहीं होगी। तो देखिए कितनी यमी और कितनी Tasty है। थोड़ी सी टाइट बनी है, नॉर्मल बर्फ़ी जैसी नरम नहीं है। और जो बहुत बर्फ़ी नरम होती है वो मुझे नहीं अच्छी लगती, हमने इसीलिए थोड़ी सी कड़क बनाई है। बहुत जैसे पापड़ी मिलती है एक पीस वाली, वो वैसे बनाई है और ये बहुत ही Tasty है। सूजी जो बेसन था उसी में बहुत ज़्यादा भुनी हूँ और जो चाशनी था उसे थोड़ी सी एक तार से ज़्यादा गाढ़ी की हूँ, इसीलिए बनी है। अगर आपको ऐसी पसंद है तब चाशनी को थोड़ी सी गाढ़ी करके बनाइए। तो देखिए कितनी इजी आसान है, घर की चीज़ों से सिर्फ बेसन और चीनी से बना है। तो आप भी एक बार मेरे तरीके से बनाइए, खाइए, इंजॉय करिए। वीडियो पसंद आए तो लाइक कर दीजिए, हमारे यूट्यूब चैनल को subscribe कर दीजिए। फिर मिलेंगे किसी नेक्स्ट वीडियो।